लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
Madhya Pradesh में एक बार फिर से shivraj प्रारंभ हो गया है। जी हां, शिवराज सिंह चौहान ने सोमवार रात मध्य प्रदेश के 32वें मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। साथ ही शिवराज सिंह चौहान के नाम एक शानदार रिकॉर्ड दर्ज हुआ। शिवराज सिंह चौहान प्रदेश के ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने चौथी बार सीएम पद की कुर्सी संभाली है। बता दें कि शिवराज सिंह 2005 से 2018 तक लगातार 13 साल मुख्यमंत्री पद पर रह चुके हैं। शिवराज सिंह चौहान को राज्यपाल लालजी टंडन ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। सीएम पद की शपथ लेने के बाद शिवराज सिंह चौहान ने सभी का धन्यवाद किया। साथ ही उन्होंने कांग्रेस से BJP में शामिल हुए Jyotiraditya Scindia का भी आभार प्रकट किया और ट्वीट कर लिखा कि आपका और कांग्रेस के उन 12 पूर्व विधायकों का भी शुक्रिया जिनकी बदौलत 15 महीने बाद उनकी सूबे की सत्ता में वापसी हुई है। शिवराज सिंह चौहान के चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर बधाई दी और साथ ही उन्हें एक अनुभवी प्रशासक और राज्य के विकास के लिए बेहद जुनूनी बताया।
मैं Shivraj Singh Chouhan ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं Madhya Pradesh राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
बहरहाल बता दें कि मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद shivraj एक्शन में नजर आए। शपथ लेने के बाद वे सीधा मंत्रालय पहुंचे और वहां पर पूजा पाठ करने के बाद देर रात देश व राज्य में महामारी बन चुके कोरोना वायरस को लेकर राज्य के आला अधिकारियों के साथ इससे निपटने के लिए आपात बैठक बुलाई। बता दें कि shivraj आज विधानसभा में बहुमत साबित करेंगे।